हेलो फ्रेंड्स, आज बनाएँगे बढ़िया सी अरवी की सब्ज़ी, जिसके लिए मैंने ये अरवी को पहले तो धो लिया था क्योंकि इसके ऊपर काफ़ी मिट्टी होती है और अब अपने इसको छील लेंगे। और ये अरवी को मैंने छील लिया है, इसको भी वापस धो लिया है छीलने के बाद और इसको काट के फिर से इसको धोएँगे क्योंकि कई बार ये खुजली जो गले में खुजली होती है इस तरह का होता है। तो ये देखिए और अच्छे से धो के ले लिया है। ये मसाले में ये मैंने अरवी काट के ले ली है सब्ज़ी के लिए और ये टमाटर ले लिया है और तड़के के अंदर राई, मेथी, जीरा सब मिला के एक टीस्पून और ये एक टीस्पून धनिया जीरा पाउडर, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ़ टी स्पून मिर्ची पाउडर, वन फोर टी स्पून हींग, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च पाउडर और नमक जाएगा स्वाद अनुसार। और कढ़ाई में मैंने चढ़ा दिया है सरसों का तेल। अब रख दिया है तेल गर्म होने के लिए। तेल जैसे ही गर्म होता है अंदर डाल देंगे राई, मेथी, जीरा का तड़का और जैसे ही तड़का क्रैकल होता है गैस की आंच को कर देंगे स्लो और सबसे पहले डाल देंगे अरवी और हरी मिर्च और इसी के साथ साथ इसके अंदर डालेंगे मिर्ची, हल्दी, धनिया जीरा पाउडर, काली मिर्च पाउडर और हींग। साथ में डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक और आँच को मीडियम करके ये अरवी और मसाले को एक दो मिनट के लिए भून लेंगे। तो ये देखिए अपनी बढ़िया सी अरवी भून के हो गई है रेडी। और अब इसके अंदर अपने थोड़ा सा पानी डालेंगे, बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे। तो इसको बस थोड़ा पकाने जितना ही पानी डालना है। तो ये देखिए आधा गिलास पानी डाला है और इसको भी अच्छे से कर देते हैं मिक्स। और इसके बाद इसको अपने कर देंगे कवर और आँच को कर देंगे एकदम फास्ट। और इसके बाद जब इसमें उबाल आने लगे तो इसके अंदर डाल देंगे टमाटर और वापस इसको मिक्स करके ढक के मीडियम आंच पे होने देंगे जब तक ये प्रॉपर कुक नहीं हो जाता है। तो आँच को कर देंगे मीडियम और ये कर दिया कवर। और अब देखिए ये सब्जी को होते हुए लगभग 10-12 मिनट हो गए हैं मीडियम आंच पे। बीच बीच में मैंने इसको चलाया था और फिर ढक दिया था। और अब अपनी सब्जी बढ़िया सी प्रॉपर कुक हो गई है। अब लास्ट में डाल देंगे गरम मसाला और थोड़ा और धनिया जीरा पाउडर, मिर्ची डालूँगी, ये ऑप्शनल है। और बस इसको वापस एक बार अच्छे से कर देते हैं मिक्स। और इसके बाद इसके अंदर डाल देंगे बढ़िया सा फ्रेश धनिया खूब सारा। और ये देखिए बढ़िया सी सब्जी बनके रेडी हो गई है। इसको सर्व करेंगे पराठे के साथ, साथ साथ आलू परवल की लुटपुट सब्जी, दाल बनी है, चावल बने हैं और ये है मूंग स्प्राउट्स। मेरे वीडियो को इसी तरह से देखने के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में आने वाले बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल समय से मिल जाए। Please like, share and follow my Facebook page. Thank you.